हेलो एवरिवन वेलकम टू प्रॉक्सी ग्यान मेरा नाम शभाज है दोस्तों उमीद करता हूँ आप से बच्चे होंगे तो आज मैं आपके लिए एक बारे में लेकर आया है दोस्तों तो हम एक काम करेंगे आज से जो हैक जो भी इंटरनाश्टल वेब साइट से जैसे के युनाइटेड नेशन्स हो गया और यूनिस्को हो गया राइट और डबली हो तो उनके जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट से लोग पब्लीश करते हैं डे या कोई आपको स्टाटिस्टिक्स मेंशन करना पड़ता है तब आप इस रिपोर्ट का इस्तमाल कर सकते हैं विकॉज इससे क्या है आपको दूसरों से एक अलग आटिटूट मेंटेन करने को मिलेगा एक्जाम में और आपका जो पेपर है क्योंकि कई सारे लोग इससे इंटरनेशनल वेबसाइट को नहीं देखते हैं क्योंकि आपको इसी सीरीज स्टार्ट करें कि जिसमें जो है डाइली जो भी रिपोर्ट्स पब्लिश करते हैं मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से एक इंपोर्टन टॉपिक कर लेकर आऊंगा जो के डिरेक्ली आपको जीएस पेपर 3 या जीएस पेपर 2 में पूछे जा सकते हैं भले ही इसमें डारेट कोशन्स ना आएं बट आपको इसका डाटा आपको इसफुल रहेगा आप इस स्टडी को मेंशन कर सकते हैं ताके आपके आंसर राइटिंग में कुछ इंपरिमेंट हो तो चलिए इसी तरह इसी सीरीज को स्टार्ट करते हुए आज हमारा पहला लेक्चर है तो मैंने आज युनाइटे नेशन वेबसाइट में विजिट किया है उन्होंने अच्छे से एक आर्टिकल को पब्लिश किया है तो जिस तरह से पैंडमी के ग्लोबल चालेंज हो गया जिए नेटीन बाट इससे ग्लोबल चालेंज न उटली न इंडिया की दूकसां कोई दूसरा स्टेन न पाय गया था आर इंडिया में फिर से केस अंगे sãoожно तो नतिंग बट अपार्ट फंद पैंडमिक तो उनाटेड नेशन ने एक एजिसम को भी एक ग्लोबल चालेंज बाना है तो चलिए देखते हैं एजिसम क्या है और किस तरह से लोग इसको ग्लोबल चालेंज डिकलेर कर रहे हैं और इसकी जो रिपोर्ट थी जो पप्लिश की है उन्होंने क्या-क्या फाइंडिंग सिनको मिलें वो भी आज हम जानेंगे ताके आपको जो डाटा मेंशन किया गया है किस तरह से एकॉनमिक प्रॉबलम से और किस तरह से इसके पर हेल्थ प्रॉबलम सोने वाले हैं एजिसम को लेकर इस सारा कुछ आज हम डिसकस करेंग तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के lecture series को शुरुआत करते हैं शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाना चाहता हूँ उसके बाद मैं आपको थोड़ा कुछ बोलूगा उसके बाद हमारे जो lecture उसके हम चले जाएंगे Hi, this is Veronica अब आप मेरे साथ one-on-one zoom session book कर सकते हैं competitive exam counseling के लिए जिसरा आपके बहुत सवाल रहते हैं कि competitive exams के लिए क्या optional लिया जाए answer writing कैसे किया जाए उसके लिए मैं आपको counseling दूँगी आपके personal strengths और weakness पे based So see you there only on proxygyan.com Thank you तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि हमारे जो educator एक्सपर्ट educator विरानिका जी उनके साथ आप one-on-one counseling कर सकते हैं अपने सारे doubts को clear कर सकते हैं आज ही हमारे website को visit कीजिए www.proxygyan.com वहाँ पर अगर आप जाएंगे तो आपको अपने time or requirement के साब से आप अपने session को book कर सकते हैं Okay morning 9 o'clock से लेकर evening 7.30 तक आपको timing से रहेगी जब भी आप free रहेंगे क्योंकि क्या होता है कई लोगों को ये तो पता होता है कि exam के किस तरह से prepare करें बट उनका जो वे होता है वो पता नहीं होता है कि कौन से books पढ़ें किस तरह से approach करें आपको कई सारा ऐसा material होता है जो exam point of field के important ही नहीं होता है बट बच्चे पढ़ते हैं मैंने देखा है कई सारे जब मैं जा रहा था कई सारे institutions को पढ़ाने में तो बेकार material रहते हैं उसमें कोई examination का relevant ही नहीं रहता है फिर भी वो अपना time waste करते रहते हैं तो आप अपने session को book कीजिए विरॉनिका मैं जी से उनसे discuss कीजिए अपने doubts को clear कीजिए और books क्या-क्या है वो भी आपको refer किया जाएगा तो आज ही जाए विजिट कीजिए और अपने requirement के साब से आप book कर सकते हैं दोस्तों तो चलिए आज का lecture हम शुरू करते हैं तो what do you mean by ageism? Okay, so जैसे हमने पहले slide में ही बढ़ दिया था इतना बड़ा title था ageism is a global challenge तो कहीं लोगों को first line में ही डाउट आ रहा होगा, what is ageism? आपको भी डाउट आ रहा है, right? Ageism is nothing but based on age के पर discriminate करना Right? तो old age person के साथ आप किस तरह से behave कर रहे है और children in age के जाथ आप किस तरह से behave कर रहे है Okay, तो यहाँ पर इन्होंने according to UN a definition को भी इन्हों पप्लिश किया है Ageism refers to a stereotypes Stereotypes is nothing but how we think किस तरह से हमारी सोच है एक particular person का आप ले लिजे Society में आप में भी देख रहे होंगे कई सारे लोग रोते है जो old age के साथ old age people जो है उनके साथ अलग बहेव किया जाता है पर्टिक्लर जेंडर और पर्टिक्लर कास्ट और वाटेवर यृटिक अबाओ अगर नेक्स्ट हो गया Prejudice So prejudice का मतलब है कि how we feel कि आपको पर्टिक्लर situation में अगर आप महजूद हो तो उस situation में आप किस तरह से react करेंगे That is also comes under ageism and discrimination Discrimination is a common term आपने कई बार सुना होगा कि किस तरह से जो है कास्ट को लेकर discrimination होता है Religion को लेकर discrimination होता है उसका फाइदा जो है ओट बैंक politics उठाती है So these are all three things according to the UN जो अपनी website में official website में उन्होंने mention किया है कि ageism ए तीनों को मिलाकर किया जाता है एक आपको stereotype होगा कि किस तरह से आप सोच रहे हैं किस तरह से आप महसूस कर रहे हैं particular situation में और किस तरह से आप discriminate कर रहे हैं लोगों के साथ Okay that is nothing but ageism तो इसके क्या affect होने वाला है health पे economy में आपको doubt आ रहा होगा न तो हम आगे discuss करेंगे तो चलिए So ageism की वज़े से क्या होता है तो इन्हों पहले में आपको थोड़े बहुत यह लोग जो Facts बता हैं उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ तो ageism is nothing but it leads to the poorer health Okay social isolation हो आता है इसके वज़े से और earlier death होने के chances भी है Okay later I will discuss कि किस तरह से linkage होता है अभी आपको बस सुन लीजे आप मैं रिपोर्ट जब दिखाऊंगा आपको तब आपको one by one relate होता जाएगा Okay तो आप सोच रहे होंगे कि भाई महीं किस तरह से लोगों के साथ पेश आ रहा हो तो उसको death से क्या related है Okay तो उन्हेंने बताया कि every second person in the world is believed to hold ageist attitudes Okay जब मैं यह fact पढ़ रहा था website में तो I was astonished Okay कि दुनिया में हर दूसरा आदमी के पास इस attitude को आपको पाया जाता है Right जब भी आप किसी function में जाएंगे या फिर किसी societal function में जाएंगे तो आप किस तरह से behave कर रहे है अपने देखा होगा कई सारे rich people के साथ लोग अच्छे से पेश आते हैं poor people के साथ जो है discriminate करते हैं Older age को जो है फीचे ढगल देते हैं लोगों को We will find every now and then Okay तो इन्होंने mention किया कि हर दूसरे आदमी में इस attitude को पाया जाता है तो इसकी वज़े से आपको कई सारे नुकसानात है पूरर physical and mental health हो रही है कई लोगों की जो old age person है उनकी quality of life को हम reduce कर रहे है और इसके वज़े से क्या हो रहा है Not only the health issues they are also causing the economic problems तो हर बार जो government है इन लोगों के लिए billions of dollars खर्च करना पड़ता है according to the UN report on ageism जो इन्होंने clearly mention किया यह मेरी और आपकी कही हुई बात नहीं है इन लोगोंने 149 studies करके इस report को publish किया है तो इस तरह से facts अगर आप exam में mention करेंगे तो it will have a positive impact क्योंकि आपको essay writing में भी पूछ सकते है ageism is a global challenge please elaborate तो आप इस सारे facts को लिख सकते है वो कहते है ना माबाप को देखकर ही बच्चे सिकते हैं तो इस तरह से culture age stereotypes पैदा हो रहा है बच्चों में ओके इवन दो दो यह four year four years old three years old so their thinking are different okay so they are looking their elders and they are learning so how they are behaving their father and mother behaving with the old age peoples तो उसी तरह वो लोग भी carry out कर रहे है अपने feelings को अपने behavior को different different ages के साथ यह तरन आउट कर रहे है आपने देखा होगा आजकल के जो बच्चे है किस तरह से लोग active है okay so because they talk like anything with the adults वो कुछ भी बोल देते है उनके पास जो है एक discipline एक behavior एक जो मासूमित होनी चाहिए वो धीरे धीरे चली जा रही है एक चार साल का लड़का रहता है वो बड़े बड़े बात करना शुरू कर देता है it will not suit that child age and all so how it will developing in the children it is nothing but culture age stereotypes विसको कहा जाता है तो ageism हरे को effect करता है दोस्तों आप धोके में मत नहिए कि बच्चों को नहीं होता है even though it affecting children also so how it will affecting because they are looking at their adults okay self-directed ageism कि उनको कहते नहीं है कि आप इस तरह से पेश आओ बड़े लोगों साथ but they learn it's nothing but self-learning self-directed ageism they will also create a discrimination they will also create so अगर जड़ से हम इसको बीमारी को निकाल देंगे तो बड़े होकर भी stereotypes का हम बदल सकते है so that's why they have done a research study on children also clear होगे आपको तो चलिए आगे बढ़ते है so findings में आपको बता देता हूँ तो जैसे के 2020 में इन्होंने research किया था 149 studies जो मैंने आपको बताया था अभी तो उसका 85% of results have an impact directly on the health and economic problem okay so because old age people, younger adults they often feel the disadvantage in workplace okay उनको के साथ कई सारे discriminate किया जा रहा है specialized training को लेकर education उनकी decline होती जा रही है अब तो Corona की वज़े से तो सारे schools closure हो चुके है वहाँ पे भी decline हो रहा education okay और उन्होंने बताया कि 6.3 million cases of depression can you imagine 6.3 million cases of depression are having due to the ageism okay तो एक ऐसा दबा हुआ एक खिस्सा है दोस्तो है जो लोगों में बहुत सारे लोग care नहीं करते हैं इसके वज़े से देखी आप 6.3 million cases के depression cases हम को देखने को मिलते हैं worldwide में तो एक छोटा factor नहीं है तो इसी लिए तो UN ने कहा है कि it's going to develop a global challenge now next health problems के अगर बात करें तो health problems ageism की वज़े से क्या हो रहा है इस depression की वज़े से so आदमी 7.5 years earlier मर जा रहा है तो मैंने आपको पहले point में बताया था कि ageism किस तरह से effect कर रहा है जब आप discriminate करेंगे hospitals में जब आप discriminate करेंगे अपने जो रहन सहन में या आप discriminate करेंगे medication में treatments में sorry दोस्तो जब आप treatment में medication में तो इस covid pandemic की वज़े से हम लोगों को पता चला कि किस तरह से behave किया जा रहा है और ageism आपको health behaviors risk जो है वो बड़ा देता है unhealthy diet मिल रही है लोगों को drinking water proper नहीं हो रहा है इसके वज़े से quality of life भी reduce हो जा रही है तो overall it will impact on the health and it is reducing by 7.5 years. यह very important data अगर आप इस पेरे को इसी तरह लिग देंगे exam में तो it will have a very positive impact. Okay So लोगों की मौत जो है होना शुरूख हो गई है Okay, next हो गया ageism influence the health in three pathways तो इन्होंने बड़े खुबशूरती के तरह health factor को elaborate किया है कि ageism किस तरह से effect कर रहा है पहला तो psychological Okay, दूसरा हो गया behavioral behave आफ किस तरह से कर रहा है और तीसरा हो गया Physicological. Okay, don't confuse with psychological and psychological. Okay, these two are both different Okay, एक एक के बारे में मैं आपको बताता हूँ, psychological behavior is nothing but it's creating a negative thoughts in people Okay, जब कभी भी आप gender के साथ discriminate करते हैं अपने office में अपने workplace में या फिर old age person में आप medication को लेकर treatments को लेकर आप एक discriminate करते हैं You can say stereotypes okay, आपके thinking उनकी उनके प्रती अलग है, it will create a negative thoughts Okay So it will have a psychological effect Next हो गया behavior So behavior आप किस तरह से उनके साथ पेश आ रहे है So उनको proper देखा जा रहा है या नहीं उनको proper treatment दी जा रही है इसके वज़े से क्या होता है Self perception पैदा हो जाता है लोगों के बीच में कि हाँ बहे देखो इस particular gender हमारे साथ इस तरह से behave कर रही है तो उनके पर क्या है वर्स हेल्थ इंपाक्ट भी पढ़ने वाले है और फिजिक अलजीकल इस अटिंग बड़ तो फिजिक अलजीकल इस लॉंग टर्म एफेक्ट आप कह सकते हैं So long term effect in the sense कि अगर आप इसी तरह continue करते रहेंगे both that is psychological and behavioral psychological मतलब कहा है negative thoughts okay behavioral मतलब उसके साथ किस तरह से आप behave कर रहें अगर यह दोनों भी long term के लिए चलता रहा तब आपको पड़ेगा psychological तो उसके साथ उसके brain में नहां रही सारे changes पैदा हो जाएंग okay so tangles accumulation of plague मतलब उसके जो brain में है उसके सोचने की जो ताखत है को positivity है वो कम होती चली जाएग okay so this is a major impact of health problems which is causing due to the ageism okay आपने सोचा भी नहीं होगा कि किस तरह से हम जाने अन जाने में एक लोग के पर impact कर रहे हैं हमारे society के जो लोग है उनके पर हम हमारा behavior impact कर रहा है तो आज से आप decide कर लीजिये दोस्तों कि आप किसी के साथ जो है इस ageism का factor नहीं करेंगे आप discriminate नहीं करेंगे old age people के साथ चाहे वो psychological हो behavior हो या physical logical हो positive environment देंगे positive thoughts हमेशा देते रहेंगे because they will have a huge impact है क्योंकि आपको देकर अपने बच्चे जो है सीखने वाले आगे चलकर वह भी इस तरह से अगर follow करेंगे then it will have a long term impact तो चले नेक्स्ट होगा economic problems तो economic problems की वज़े से क्या होता है 2020 में study की गई थी US में तो उन्हें बताया है age stereotypes को लेकर जो negative thoughts है और जो self perception जो develop हो रहा है उसके वज़े से almost 63 billion dollar का खर्चा करना परता है in health conditions के लिए okay हमेशा सिर्फ US की बात है so entire old की अगर बात करें तो it will very large figures also US में study की गई है 63 billion dollars they have to do the excess annual cost to overcome this kind of people for health conditions के लिए तो एक negative fact आप कह सकते है negative fact है तो positive fact के अगर बात करें तो Australia में estimate किया गया था इन्होंने कहा है कि 5% more people aged 55 or older were employed तो उनके पास कहा है कुछ positive impact भी पढ़ा है तो उनकी जो economy है annually वो 48 billion dollar बड़ी भी है जो Australian dollar है 48 billion dollar वो उसको बड़ाया भी गाया जब इन्होंने एक positive environment create किया गया था even though the people who are working in the particular organizations are very older are very more than 55 years can you imagine even though आपको तो यह सोच रहा होगा कि आप भाई यह तो old age people है इनका productivity कितना कम रहेगा पर यहां पर देखे उनको annually 48 billion dollar का फाइदा हो रहा है किस तरह से हुआ है they are creating the positive impact they are changing their psychological minds they are changing the behavior towards the older age people okay तो यहां पर मैंने आपको एक नुकसान भी बता दिया एक फाइदा भी बता दिया तो this is all neutral लेकर हम जो है चलना पड़ता है PSA examination में तो किस तरह से हम come back करेंगे तो उन्होंने रिपोर्ट में clear ली लिखा है कि इस ageism को address करने के लिए तो एक तो आप awareness create किजिए लोगों के बीच में educational activities को बढ़ाए और इन्होंने यह भी कहा है कि आप जो studies कर रहे है आपका जो education curriculum है वहाँ पर एक subject को भी include किया जाए ageism तो एक का काम नहीं है दोस्तों तो सारे countries, सारे stakeholders को साथ में मिलना पड़ेगा अपने जो present conditions है अपने अपने countries की उनका data पहले collect करें अगर data ही ना हो तो किसके पर research करेंगे किसके पर काम करेंगे आप भी बताइए तो जब data available रहेगा तो उसी पर आप research करेंगे उसको कैसा improve करिया जाएगा awareness programs या schemes, government schemes को लाया जाएगा तो पहले यहां पर हमारे पास lack of data है even though we are having lack of data तो इतने सारे हमारे पास facts है तो जब data बाहर real data निकल कर आएगा तो it will be a horrible situation for us तो उन्होंने इस तरह से कहा है next exam point office very important है दोस्तों आपको not only UPSC, SSC, CGL में भी पूछ सकते है कि United Nation ने इस decade को यानि 2021 से लेकर 2030 तक 10 साल तक इसको declare किया decade of healthy aging okay तो very important आपको years दे दिये जाएंगे so United Nation declare which decade of healthy aging 21 to 30 और 31 to 40 इस तरह से आपको questions दे जाएंगे because it is also aligned with the 10 years of sustainable development जिस तरह से आप सब लोग जानते हैं कि 17 goals है हमारे SDG के तो उसके alignment में लेकर इन्होने इस साल को decade of healthy aging को declare कर दिया गया United Nation it's an international famous organization जब इस factor को इतना importance दे रहा है then you can imagine complete decade ही declare कर दिया decade of healthy aging then you can imagine how this aging problem is impacting the society तो उमीद करता हूँ दोस्तो आपको आज का lecture पसंद आया होगा so it's a healthy discussion आप समझ सकते हैं okay so आपको जो है examination point of view से भी important है अब UPSC means में इस थोड़े बहुत facts को आप यहां से लिख सकते हैं फूरी report आपको पढ़ने की जोरुत नहीं जो जो मैंने importance आपको points दिखाये हैं अभी economic problems, health problems, what is ageism okay बस उतना अगर आपने आपने answer में mention किया then it will be very helpful to you and create a positive impact also तो चले फिर मिलता हो मैं आपको अगले lecture के साथ कुछ interesting topic के साथ तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तो कर दो कर दो कर दो